Hey guys, welcome back to my channel drama series part six तक की स्टोरी आपको पिछले वीडियो में बता चुकी हूँ, जिसका लिंक आपको मेरे वीडियो सेक्शन में मिल जाएगा। पिछले एपिसोड में हमने देखा था कि रेन साओ से बहुत ही रूडली बात करता है, क्योंकि रेन को लगता है कि साओ जिया के पति को छीनना चाहती है। वेल, रेन का अंदाज़ा तो बिल्कुल सही रहता है, पर साओ को रेन की बातें बहुत ही बुरी लगती है और वो रेन को कहती है, ये मैं यान की क्या हूँ वो तो तुम्हें वक्त ही बताएगा। और साओ ये कहकर गुस्से से वहाँ से चली जाती है। तो यान भी साओ के पीछे जाने लगता है, तो रेन उसे रोकता है। तो यान कहता है मुझे जाने दो। तो रेन कहता है तुम उसके पीछे क्यों जाना चाहते हो? तो यान कहता है जिया को बहुत ही बुरा लगेगा जब उसे ये बात पता चलेगी कि उसकी दोस्त को हम लोगों ने नाराज़ कर दिया है, इसलिए मुझे जाने दो। तो रेन उसका हाथ छोड़ देता है। आगे यान साओ के पास जाता है और उससे माफ़ी मांगता है। तो साओ को बहुत ही अच्छा लगता है कि यान उसके पीछे पीछे आया है, लेकिन जब साओ को ये बात पता चलती है कि यान उससे माफ़ी इसलिए मांगने आया है क्योंकि जिया को बुरा ना लगे, क्योंकि जब भी वो परेशान होती है तो जिया भी उसे देखकर परेशान हो जाती है और यान जिया को परेशान नहीं देख सकता। तो साओ को बहुत ही बुरा लगता है कि यान को सिर्फ जिया की फिक्र है, ना कि उसकी। आगे साओ यान को कहती है क्या तुम मेरे साथ एक जगह चलोगे, वहाँ जाने के बाद शायद तुम्हें कुछ याद आ जाए। तो यान साओ के साथ चला जाता है। आगे साओ वेडिंग ड्रेस में तैयार होकर बाहर आती है। तो यान साओ को देखकर कहता है क्या तुम्हारी शादी हो रही है, कॉन्ग्रेचुलेसन, वैसे तुम्हारी शादी किससे हो रही है? तो साओ यान को कहती है मेरी शादी जिस बंदे से होने वाली थी वो बंदा कोई और नहीं बल्कि तुम हो। तो यान ये सब सुनकर पूरी तरह शॉक्ड हो जाता है और वो कहता है मेरी शादी तो हो चुकी है और मेरी वाइफ जिया है, तो फिर हम दोनों की शादी कैसे होने वाली थी? तो साओ ये सब देखकर पूरी तरह हैरान होती है कि यान को कुछ भी याद नहीं आ रहा। तो बेचारी बात को पलट देती है और कहती है मेरी शादी नहीं हो रही, मेरे दोस्त की शादी हो रही है, मैं उसी का वेडिंग ड्रेस ट्राई करने आई थी। तो यान कहता ओ ऐसी बात है। आगे साओ यान के साथ बहुत अच्छा टाइम स्पेंड करती है और उसे हर जगह लेकर जाती है जहाँ पर वो दोनों साथ में खूब मौज मस्ती करते हैं। आगे यान साओ को कहता है क्या तुम मेरा एक काम करोगी? तो साओ कहती है कौन सा? तो यान कहता है मैं जिया के लिए एक गिफ्ट खरीदना चाहता हूँ, क्या तुम मेरी हेल्प करोगी? तो साओ को ये बात सुनकर गुस्सा तो आता है पर वो कोई भी रिएक्ट नहीं करती और यान के साथ गिफ्ट खरीदने के लिए जाती है और वो जिया के लिए गिफ्ट खरीदती है। तो यान कहता है क्या ये जिया को पसंद आएगा? तो साओ कहती है जिया बहुत ही सिंपल लड़की है और उसे ये बहुत ही पसंद आएगा। तो यान उस जूते को देखकर बहुत ही खुश होता है। इधर जैन जिया का जीना हराम कर रहा होता है और उसे ऑफिस की सारी चीजें सिखाने के पीछे पड़ा हुआ होता है। तो बेचारी जिया के पल्ले कुछ पड़ तो नहीं रहा होता है, पर जैन उसका पीछा नहीं छोड़ता क्योंकि जैन नहीं चाहता कि जिया किसी भी मामले में पीछे रहे और वो बोर्ड मीटिंग में कोई गड़बड़ करे। तो बेचारी जिया जैन के डर से वहां से चुपचाप भाग जाती है, पर जैन उसका पीछा नहीं छोड़ता और उससे ऑफिस का काम सिखाने के लिए उसके घर भी टपक पड़ता है। तो बेचारी जिया पूरी तरह परेशान हो जाती है। तो जैन कहता है ये मैं तुम्हारे भले के लिए ही कर रहा हूँ ताकि तुम बोर्ड मीटिंग में कोई गलती ना कर सको और कॉन्फिडेंस के साथ सबका सामना कर सको, इसलिए तुम्हें ये सब याद करना होगा। मुझे पता है पिछली रात मैंने तुम्हें ये सब याद करने को दिया था लेकिन तुमने कुछ भी याद नहीं किया, इसलिए आज मेरे सामने ही तुम्हें ये सब याद करना होगा।
तो बेचारी जिया को जैन के डर से मजबूरन वो सब याद करना पड़ता है, लेकिन जिया बीच बीच में बहाना बनाने लगती है कि मुझे भूख लगी है, प्लीज़ मुझे खाने का तो ब्रेक दे दो। तो जैन कहता है ठीक है। आगे जिया जैन के लिए खाना बनाती है तो जैन को वो खाना बहुत ही पसंद आता है, पर वो ये बात जाहिर नहीं करता। तो जिया कहती है मैं और किसी मामले में अच्छी हूँ या ना हूँ, लेकिन मैं खाना बनाने के मामले में बहुत ही अच्छी हूँ और मैं बहुत ही अच्छा खाना बनाती हूँ। तो जैन कहता है ये बात तो सही है। कि तभी वहाँ पर रेन आ जाता है। तो रेन उन दोनों को एक साथ देखकर अच्छा फील नहीं करता और गुस्से से जाने लगता है। तो जिया कहती है तुम्हें क्या हुआ? तो रेन उसके किसी बात का जवाब नहीं देता और वहाँ से चला जाता है। कि तभी उधर से साओ और यान भी आ जाते हैं। तो जैन को भी उन दोनों की नज़दीकियाँ बिल्कुल भी पसंद नहीं आती और वो साओ को कहता है मुझे तुमसे कुछ काम है, मेरे साथ तुम चलोगी? तो साओ कहती है ठीक है, और वो जिया से अलविदा लेकर वहाँ से चली जाती है। इधर यान उस गिफ्ट को कवर्ड में छुपा देता है ताकि जिया उसे देख ना पाए और वो उसे बहुत ही अच्छा सरप्राइज दे सके। कि तभी वहाँ पर जिया आ जाती है और वो कवर्ड खोलने लगती है, जिस चक्कर में वो दोनों एक दूसरे के बहुत ही करीब आ जाते हैं। तो जिया को लगता है कि यान उसे किस करने वाला है, पर यान उसे किस नहीं करता, तो बेचारी का मूड ऑफ हो जाता है। वेल आपको यहाँ पर इन दोनों की खट्टी मीठी नोक झोंक भी देखने को मिलेगी। अगले दिन जिया ऑफिस जा रही होती है तो वो रेन को कहती है कि वो यान का ख्याल रखे। तो रेन कहता है मैं कॉलेज जा रहा हूँ इसलिए मैं नहीं कर सकता। तो जिया कहती है मैं यान को घर में अकेले नहीं छोड़ सकती, तो क्यों ना तुम इसे अपने साथ कॉलेज लेकर जाओ। तो रेन कहता है मैं इसे कॉलेज कैसे लेकर जाऊं, वैसे भी ये कॉलेज का स्टूडेंट नहीं दिखता और मैं इसे कैसे ले जाऊंगा। तो जिया कहती है तुम्हारी बस इतनी ही प्रॉब्लम है ना, लो मैं इसे सॉल्व कर देती हूँ। और जिया यान को एक कॉलेज स्टूडेंट की तरह तैयार कर रेन के साथ भेज देती है। आगे रेन यान को अपने साथ लेकर तो जाता है, पर वो उससे अच्छे से बात नहीं करता और वो कहता है कॉलेज में किसी को भी मत पता लगने देना कि तुम मेरे भाई हो, समझे। तो यान कहता है लेकिन ऐसा क्यों? तो रेन कहता है जैसा मैं कह रहा हूँ वैसा ही करना। तो यान कहता है ठीक है। आगे रेन को कॉलेज से बाहर निकाल दिया जाता है उसके बिहेवियर को लेकर। तो रेन प्रिंसिपल की मिन्नतें करता है कि वो उसे एक और चांस दे, पर प्रिंसिपल चांस देने से मना कर देता है। कि तभी वहाँ पर यान आ जाता है और प्रिंसिपल को कहता है मैं रेन का बड़ा भाई हूँ, प्लीज मेरे भाई को एक और चांस दे दीजिए, इसके बाद ये कोई भी गलती नहीं करेगा। और यान अपने इंटेलिजेंट दिमाग से अपने भाई की अपने भाई की एडमिशन बचा लेता है और उस प्रिंसिपल से रेन के लिए एक और मौका मांगता है। तो वो प्रिंसिपल रेन को एक और मौका दे देता है और वो यान को कहता है तुम इतने इंटेलिजेंट हो तो क्यों ना तुम कुछ दिनों के लिए मेरे स्टूडेंट को पढ़ाओ। तो यान इस ऑफर को एक्सेप्ट कर लेता है अपने भाई के लिए, पर रेन इन सब से भी अपने भाई से खुश नहीं होता, उल्टा उसे डांटता है। तो यान अपने भाई से माफी मांगता है। वेल यान ने पास्ट में रेन के साथ भी ऐसा ही किया था, जिस वजह से रेन यान से इतना गुस्सा है। आगे जगह यान जिया को लेने के लिए ऑफिस जाता है कि तभी वहाँ पर उसकी मुलाकात सन से हो जाती है। तो सन यान को बहला फुसलाकर अपने साथ वहाँ से लेकर चला जाता है और वो कहता है ने मुझे कहा है कि मैं तुम्हें कैफे लेकर जाऊँ, वो वहीं पर आ जाएगी।
जिया
तो यान सन के साथ चला जाता है। इधर जिया सारा काम करके जब वो नीचे आती है और वो यान को खोजती है पर उसे यान नहीं मिलता, तो वो पूरी तरह घबरा जाती है और वो हर जगह यान को ढूंढती है पर यान उसे कहीं भी नहीं मिलता। तो वो साओ को कॉल करती है। तो साओ को जैसे ये बात पता चलती है कि यान गायब है तो वो दौड़ कर जाती है और वो भी हर जगह यान को ढूंढती है। इधर सन यान की कमजोरी का पता लगाने की कोशिश करता है। तो सन को पहले ही शक हो जाता है कि यान के साथ कोई ना कोई प्रॉब्लम जरूर है, इसलिए वो इस तरह बिहेव कर रहा है। तो सन यान को कहता है तुम ऑफिस क्यों नहीं आ रहे, तुम्हारी जगह भाभी क्यों ऑफिस संभाल रही है, क्या तुम्हें कोई प्रॉब्लम है? तो यान सन को बता देता है कि वो सब नहीं पढ़ सकता, वो कुछ भी नहीं पढ़ सकता, वो जब भी कोई चीज़ पढ़ने के लिए जाता है तो उसे सब कुछ धुंधला दिखता है, इसी वजह से वो कुछ भी नहीं पढ़ पाता। तो सन ये सब सुनकर तो पूरी तरह शॉक्ड हो जाता है और सन इसी मौके का फायदा उठाता है और वो यान की वीडियो भी बना लेता है। आगे साओ को यान मिल जाता है तो साओ यान को कस कर गले लगा लेती है और ये सब जैन और मैमई भी देख लेते हैं। तो मैमई को पहले से ही शक हुआ होता है कि साओ और यान का कोई ना कोई चक्कर जरूर चल रहा है और वो ये सब देखकर तो और दंग रह जाती है। तो जैन साओ को यान से दूर करता है कि तभी वहाँ पर जिया आ जाती है और यान से पूछती है तुम कहाँ चले गए थे, मैंने तुम्हें ऑफिस के नीचे इंतजार करने को कहा था ना। तो यान कहता है मुझे सन लेकर चला गया था अपने साथ और उसने बताया था कि तुम मेरा कैफे में इंतजार कर रही हो। आगे सभी लोग मैं मई के कैफे पर जाते हैं और वहाँ पर यान सबको बताता है कि उसने सन से क्या क्या बात की। तो जैन ये सब सुनकर पूरी तरह हैरान होता है और वो कहता है सन को यान की कमजोरी के बारे में पता चल गया है और वो चुप नहीं बैठेगा, वो कोई ना कोई हरकत जरूर करेगा उस ऑफिस को पाने के लिए, इसलिए हमें सतर्क रहना होगा। आगे यान जिया को लेकर वहाँ से चली जाती है और जैन और साओ भी जाने लगते हैं। तो मैं मई साओ को कहती है मुझे तुमसे कुछ बात करनी है, क्या तुम रुक सकती हो? तो साओ रुक जाती है। आगे मैं मई साओ से डायरेक्टली पूछ लेती है क्या तुम यान को पसंद करती हो, क्या तुम दोनों के बीच कुछ चल रहा है? तो साओ मई मई को बता देती है कि वो यान से प्यार करती है और वो यान से प्यार अब से नहीं बल्कि दस साल पहले से करती है। तो मैं मैं ये सुनकर पूरी तरह शॉक्ड हो जाती है और वो कहती है तुम यान से प्यार करती हो ये मैं मानती हूँ, लेकिन तुम अब संभल जाओ क्योंकि यान अब जिया का पति है और तुम इस तरह उन दोनों का घर बर्बाद नहीं कर सकती, तुम क्यों उन दोनों के बीच में आ रही हो? तो साओ कहती है मैं उन दोनों के बीच में नहीं आ रही बल्कि जिया हम दोनों के बीच आई है। मैं दस साल पहले उन लोगों को छोड़कर चली गई थी क्योंकि मुझे लगा मेरे जाने के बाद यान और जिया के बीच सब कुछ ठीक हो जाएगा, लेकिन उन दोनों के बीच कुछ भी ठीक नहीं हुआ। यान अब भी मुझसे प्यार करता है और मैं यान से प्यार करती हूँ, इसलिए मैं यान का पीछा नहीं छोड़ूंगी। तो मैं मैं ये सुनकर तो पूरी तरह शॉक्ड हो जाती है और साओ ये कहकर वहाँ से चली जाती है। अगले
दूसरी तरफ यान रिकॉर्डिंग करके अपनी मेमोरी बनाता है ताकि उसे याद रहे कि उसने कल क्या किया, और यान ये सारी बातें जिया से छुपाता है। आगे जिया यान के फोन का लॉक खोल रही होती है पर उसका लॉक नहीं खुलता, तो जिया परेशान हो जाती है क्योंकि पहले यान के फोन का लॉक उसका बर्थ डेट था पर वो काम नहीं कर रहा होता है। तो जिया यान से पूछती है कि क्या तुमने अपने मोबाइल का पासवर्ड चेंज किया था? तो यान को कुछ भी याद नहीं होता। तो जिया कहती है कोई बात नहीं, तुम अपने दिमाग पर जोर मत डालो, जब तुम्हें याद आ जाएगा तब तुम इस फोन को खोल लेना। तो यान कहता है ठीक है।
अगले दिन जिया बोर्ड मीटिंग में जा रही होती है और बेचारी बहुत ही नर्वस होती है और अपना सैंडल ढूंढ रही होती है कि तभी वहाँ पर यान आता है और वो उसे गिफ्ट करता है। तो जिया ये सब देखकर बहुत ही खुश हो जाती है और जिया यान को बताती है कि लाइफ में पहली बार तुमने मुझे गिफ्ट किया है। तो यान कहता है ऐसा क्यों, मैंने तुम्हें पहले गिफ्ट नहीं किया। तो जिया कहती है पास्ट में तुम बहुत ही बिजी रहते थे जिस वजह से तुम मेरे साथ टाइम भी स्पेंड नहीं कर पाते थे,
तुम्हें तो ये भी नहीं पता था कि मुझे क्या पसंद है क्या नहीं। तो यान कहता है क्या मैं इतना बुरा पति था? तो जिया कहती है ऐसा नहीं है, तुम मेरा बहुत ही ख्याल रखते थे, इसलिए बुरा मत मानो और मुझे लेट हो रहा है और तुम भी अपने काम पर जाओ, ठीक है, और वहाँ ठीक से अपना लेक्चर देना। तो यान कहता है ठीक है। आगे सब मिलकर ऑफिस जाते हैं तो वहाँ जाकर उन लोगों को पता चलता है कि सन ने अपना खेल खेल दिया है और उसने सारे बोर्ड मेंबर्स को ये बात बता दी है कि यान अभी बिल्कुल ठीक नहीं है और ना ही वो ऑफिस चलाने के लायक है, क्योंकि अब वो अपाहिज हो गया है। जब वो कोई चीज़ पढ़ ही नहीं सकता तो वो ऑफिस कैसे संभालेगा। तो वो लोग ये सब सुनकर तो पूरी तरह शॉक्ड हो जाते हैं और साओ तो सन पर भड़कने ही लगती है। तो सन उसके कानों में कहता है क्यों तुम्हें बुरा लग रहा है कि तुम्हारा प्यार तुम्हें भूल गया है। और सन साओ को यान को लेकर टॉन्ट मारता है। तो साओ को बहुत ही गुस्सा आता है और वो सन को मारने के लिए दौड़ जाती है, पर वो लोग उसे शांत कर देते हैं और वहाँ से चले जाते हैं।
आगे साओ बहुत ही गुस्से में घर जाती है तो यान उसे कंपनी देता है, क्योंकि जिया ने यान को कहा होता है कि साओ अभी बहुत ही गुस्से में है, इसलिए तुम उसके साथ रहना और उसे शांत रखने की कोशिश करना। तो यान साओ के साथ के साथ टाइम स्पेंड करता है तो साओ को बहुत ही अच्छा लगता है।
कि जिया भी सैड होकर जा रही होती है तो जैन कहता है तुमने बहुत ही अच्छा काम किया, तुमने कम टाइम में इतना कुछ याद कर लिया, तुमने बहुत ही अच्छा काम किया है। तो जिया ये सब सुनकर खुश हो जाती है कि तभी जिया को पुलिस स्टेशन से कॉल आता है, यान के अपराधी का पता चल गया है। तो साओ और जिया दोनों ही स्टेशन जाते हैं। तो वहाँ पर वो दोनों पुलिस वाले से पूछते हैं क्या वो बंदा पकड़ा गया, क्या उसने ये बात बताई कि उसने यान पर गोली क्यों चलाई थी। तो वो पुलिस वाला कहता है वो बंदा भी नहीं पकड़ाया और इन सामानों को देखकर लगता है कि ये रॉबरी वाला काम है और वो बंदा इस रिंग को चुराने के लिए ही यान के पीछे पड़ा था और इसे खींचातानी में उस बंदे ने यान पर गोली चला दी। आगे वो लोग उस अंगूठी को लेकर मई मई के कैफे पर जाते हैं और वहाँ पर जिया उस अंगूठी को ट्राई करती है, पर वो अंगूठी उसके हाथों में फिट नहीं हो रही होती है। तो जिया यान से पूछती है कि तुमने ये अंगूठी क्यों खरीदी, उस दिन ना ही हमारा एनिवर्सरी था और ना ही मेरा बर्थडे था, फिर तुमने ये रिंग क्यों खरीदी जब ये अंगूठी मेरे हाथों में फिट ही नहीं हो रही। तो यान कहता है मुझे नहीं पता कि मैंने ये अंगूठी क्यों खरीदी। आगे मई मई भी उस अंगूठी को ट्राई करती है ताकि उसे ये पता चल सके कि वो अंगूठी किसके लिए खरीदी थी, पर वो अंगूठी मई मई के हाथों में भी फिट नहीं होती। जिया कहती है मैं मई ने भी ट्राई किया ना, तुम भी ट्राई कर लो, क्या जाता है। तो साओ और जैन ये बात सुनकर पूरी तरह डर जाते हैं कि आज तो साओ का भंडा फूट ही जाएगा।
और मई मई को लगता है
तो बेचारी साओ उस रिंग को डरते डरते अपने हाथों में पहन ही रही होती है कि तभी मई मई की बेटी साओ के हाथ से उस रिंग को छीन लेती है और साओ उस रिंग को ट्राई नहीं कर पाती और बेचारी बाल बाल बच जाती है। पर साओ को सब कुछ पता होता है कि यान ने ये अंगूठी उसके लिए खरीदी थी ताकि वो उसे प्रपोज कर सके, पर वो ये बात किसी को भी नहीं बताती।